बांदा जिले में विन्ध्याचल पहाड़ियों पर एक किला है, नाम है kalinjar ka kila। ये किला पहाड़ियों पर 5.7 किलोमीटर लंबाई में व लगभग 900 मीटर ऊंचाई पर बना है। ये देश का सबसे बड़ा किला है। किले ने सदियों भारत के राजनीतिक और सांस्कृतिक परिदृश्य को बदलते देखा है। छठी शताब्दी में चंदेल शासक परमादित्य देव द्वारा बनवाया गया ये किला चंदेल वंश के शासन काल की भव्य वास्तुकला का एक उत्कृष्ट उदाहरण है। इस किले की चार दीवार में अंदर कुल 24 महल व मंदिर हैं, जिन पर बारीक बुंदेली डिजाइन व नक्काशी स्पष्ट देखी जा सकती है। इतिहास के उतार चढ़ावों का प्रत्यक्ष गवाह बांदा जनपद का कालिंजर किला हर युग में विद्यमान रहा है। सतयुग में कीर्तिनगर, त्रेतायुग में मध्यगढ़, द्वापर युग में सिंगलगढ़ और कलियुग में कालिंजर के नाम से ख्याति पाई है। इस किले पर महमूद गजनवी, कुतुबुद्दीन ऐबक, हुमायूं व शेर शाह सूरी ने आक्रमण कर इसे जीतना चाहा, पर कामयाब नहीं हो पाए। शेर शाह सूरी अपने द्वारा दागे गए तोप के गोले के फटने से मृत्यु को प्राप्त हुआ। यहाँ शेर शाह का मकबरा भी बना हुआ है। अकबर ने पंद्रह सौ उनहत्तर ई में ये किला जीतकर बीरबल को उपहार स्वरूप दे दिया था। बीरबल के बाद ये किला बुंदेल राजा छत्रसाल के अधीन हो गया। फर्रुखाबाद के नवाब मोहम्मद बंगश ने दिसंबर 1728 में बुंदेलखंड राज्य के इस किले पर हमला किया। छत्रसाल अपनी उम्र के कारण लड़ने में असमर्थ थे, इसलिए राजा छत्रसाल ने बाजीराव से सहायता की अपील की। इस प्रकार मराठा बुंदेला गठबंधन ने जैतपुर में बंगश को हराया। इनके बाद किले पर पन्ना के हरदेव शाह का कब्जा हो गया। बाद में 1812 ई में ये किला अंग्रेजों के अधीन हो गया। कालिंजर के किले में आगे बढ़ने पर महलों की एक खूबसूरत श्रृंखला देखने को मिलती है। हर एक महल पर बुंदेलखंडी छाप स्पष्ट देखी जा सकती है। एएसआई ने इन सभी महलों को अच्छी तरह सुरक्षित रखा हुआ है। दीवारों पर खूबसूरत नक्काशी व डिजाइन उभर कर सामने आ जाती है। kalinjar ka kila देखने पर उस काल में श्रृंगार की अहमियत का आभास होता है। ऐसी वास्तुकला, प्रवेश द्वार हमारे पुराने आवासों में आज भी देखे जा सकते हैं। कालिंजर पहाड़ी की चोटी पर स्थित इस किले में रंग महल, मोती महल, जकीरा महल व अद्भुत शनिश्चरी तलैया भी मौजूद है। कहते हैं इसे हासिल करने के लिए पृथ्वीराज चौहान से लेकर पेशवा बाजीराव तक ने कोई कोर कसर नहीं छोड़ी। मशहूर चीनी यात्री हवेन सॉन्ग ने भी अपनी यात्रा के वृतांत में कालिंजर के किले का वर्णन किया है। पुरातत्व विशेषज्ञों को यहाँ ऐसे शिलालेख मिले हैं जो बताते हैं कि यह गुप्त काल में भी मौजूद रहा है। नौवीं से तेरहवीं शताब्दी के बीच चंदेल शासकों ने यहाँ 400 सालों तक राज किया और इसे अपनी राजधानी बनाया।
इस दुर्ग में गुप्त स्थापत्य शैली, चंदेल शैली, प्रतिहार शैली, पंचायतन नागर शैली के नमूने दिखते हैं। कालिंजर पहाड़ी की चोटी पर स्थित इस किले में अनेक स्मारकों और मूर्तियों का खजाना है, जो एक म्यूजियम के रूप में संरक्षित है। इनसे इतिहास की विभिन्न परतों को पढ़ा जा सकता है। सिकंदर ने इस किले की तुलना चीन की महान दीवार से की थी। अपने अगले अंक में हम कालिंजर किले के म्यूजियम में रखे कालचक्र को साक्षात देखेंगे। ये कालिंजर किले में राजा व रानियों का शौचालय है, जिसे एएसआई ने सुरक्षित रखा हुआ है। कालिंजर किले में नीलकंठ महादेव का एक अनोखा मंदिर भी है, जिसे चंदेल शासक परमादित्य देव ने बनवाया था। मंदिर में अठारह भुजा वाली विशालकाय प्रतिमा के अलावा नीले पत्थर का एक शिवलिंग है। शिवलिंग की खासियत यह है कि उससे पानी रिसता रहता है।